हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल volume study में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे rajasthan स्वास्थ्य विभाग ANM GNM नर्सिंग भर्ती के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, नर्सिंग भर्ती 2013 को लेकर एक अपडेट आ चुका है और ये अपडेट जारी किया है नर्सिंग भर्ती 2013 की संघर्ष समिति ने। जी हाँ फ्रेंड्स, संघर्ष समिति ने उपेन यादव जी को एक पत्र लिखा है। उपेन यादव जी जो कि rajasthan बेरोजगार छात्र एकीकृत महासंघ के अध्यक्ष हैं, इनको नर्सिंग भर्ती 2013 की संघर्ष समिति ने एक पत्र लिखा है और पूर्ववर्ती सरकार के द्वारा जो ANM GNM की भर्ती आई थी 2013 में, उसको पूर्ण करवाने की यहाँ पर मांग की गई है। फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूँ, नर्सिंग भर्ती 2013 में ANM GNM के पदों की बात करें तो जीएनएम के पंद्रह हज़ार सात सौ तिहत्तर पदों पर विज्ञप्ति जारी की गई थी, वहीं पर एएनएम के बारह हज़ार दो सौ अठहत्तर पदों पर विज्ञप्ति की गई थी। लेकिन बीच में भाजपा सरकार ने इनके पदों में कटौती कर दी और कुछ ही कैंडिडेट्स को यहां पर ज्वाइनिंग लेटर जारी किया था। फ्रेंड्स, उसी को लेकर यहां पर काफ़ी संघर्ष के बाद अब यहां पर rajasthan सरकार ने इस भर्ती की एक बार फिर से सुध ली है और फिर से कैंडिडेट को ज्वाइनिंग यहां पर देने का यहां पर बात कही जा रही है। फ्रेंड्स, इसी को लेकर ये लेटर लिखा है उपेन यादव जी को। अब देखते हैं लेटर में क्या है। उधर rajasthan ANM GNM भर्ती 2018 की जो वेटिंग लिस्ट का इंतजार कर रहे हैं उन कैंडिडेट के लिए भी कुछ ही दिनों में अच्छी खबर आने वाली है, क्योंकि स्वास्थ्य विभाग ने जो रिक्त पदों की सूची यहां पर मांगी थी सभी हॉस्पिटल से, लगभग rajasthan के सभी जगह से रिक्त पदों की यहां पर सूची स्वास्थ्य विभाग को मिल चुकी है। जल्द ही इनके लिए भी अपडेट आने वाली है। तो फ्रेंड्स, पहले नर्सिंग भर्ती 2013 वाले कैंडिडेट की अपडेट को देखते हैं। तो फ्रेंड्स, ये रहा वो लेटर जो कि नर्सिंग भर्ती 2013 की संघर्ष समिति ने उपेन यादव जी को लिखा है। अब देखिए इस लेटर में क्या अपडेट जारी किया है। तो सबसे पहले यहाँ से देखिए, सेवा में श्रीमान उपेन यादव जी महोदय, rajasthan बेरोजगार एकीकृत महासंघ rajasthan जयपुर। सब्जेक्ट में देखिए, पूर्ववर्ती कांग्रेस सरकार की 2013 लंबित नियमित भर्ती विज्ञप्ति पदों पंद्रह हज़ार सात सौ तिहत्तर नर्स ग्रेड द्वितीय और बारह हज़ार दो सौ अठहत्तर एएनएम पर पूर्ण करने के क्रम में। अब देखिए संदर्भ में क्या लिखा है। संदर्भ में देखिए, मंत्रिमंडल सचिवालय के पत्र क्रमांक इतना 2019 दिनांक नौ बारह दो हज़ार उन्नीस द्वारा पूर्ववर्ती भाजपा सरकार द्वारा नर्सिंग भर्ती 2013 में विज्ञप्ति पदों में कटौती को खारिज कर काटे गए पदों को पुनः सृजित कर भर्ती 2013 पूर्ण करने का निर्णय लिया गया है। अब देखिए महोदय, अब पूरा लेटर यहाँ से देखिए, इसमें पूरी डिटेल लिखी हुई है। नम्र निवेदन है कि कांग्रेस सरकार के पिछले कार्यकाल में वर्ष 2013 में चिकित्सा विभाग में नर्स श्रेणी द्वितीय के पंद्रह हज़ार सात सौ तिहत्तर, एएनएम के बारह हज़ार दो सौ अठहत्तर पदों पर भर्ती विज्ञप्ति जारी किया गया था एवं पूर्ववर्ती भाजपा सरकार ने उक्त भर्ती के संदेहास्पद वित्तीय स्वीकृति का हवाला देते हुए नर्स श्रेणी द्वितीय के चार हज़ार पाँच सौ चौदह और एएनएम के छः हज़ार सात सौ उन्नीस पदों की कटौती कर शेष पदों पर नियमित नियुक्ति प्रदान कर दी गई। परिणाम स्वरूप हजारों संख्या में संविदा कर्मी और बेरोजगार नर्सेज नियमित नियुक्ति से वंचित रह गए।
इसके बाद यहाँ से देखिए, हाल ही में राज्य सरकार द्वारा उक्त पदों को पुनः सर्जित करते हुए नर्सिंग भर्ती 2013 को पूर्ण विज्ञप्ति पदों जिसमें पंद्रह हज़ार सात सौ तिहत्तर नर्स श्रेणी द्वितीय एएनएम के बारह हज़ार दो सौ अठहत्तर पर पूरी करते हुए कैबिनेट में कमेटी का गठन किया गया है, जो कि माननीय मुख्यमंत्री एवं राज्य सरकार का ऐतिहासिक सराहनीय कदम है। राज्य सरकार के इस कदम से पिछले भर्ती में चयन से वंचित रह गए हजारों संविदा कर्मी व प्रशिक्षित बेरोजगार युवकों को युवकों में हर्ष की लहर है एवं उनका अपना भविष्य है जो उज्जवल नजर आ रहा है। इसके बाद यहाँ से देखिए, श्रीमान जी से निवेदन है कि उक्त विषय में नर्सिंग भर्ती 2013 में काटे गए पदों को पुनः सर्जित करते हुए भर्ती 2013 को पूर्ण पदों पर पूरा करवाने का आप श्रम कीजिए। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार का लेटर यहाँ पर लिखा है उपेन यादव जी को, जो कि rajasthan नर्सिंग भर्ती 2013 की संघर्ष समिति ने लिखा है। और फ्रेंड्स, rajasthan जो सरकार है कांग्रेस, वो भी अब इस भर्ती को पूर्ण करने का प्रयास कर रही है। और यहाँ पर उपेन यादव जी को इसी को लेकर ये पत्र लिखा है कि जो भी भाजपा सरकार ने पदों में कटौती की गई थी उन पदों को भी इसमें शामिल किया जाए और जो पूरी भर्ती निकाली गई थी जिसमें पंद्रह हज़ार सात सौ तिहत्तर नर्स ग्रेड दो और एएनएम के बारह हज़ार दो सौ अठहत्तर पद हैं, उस पर भर्ती की जाए ताकि जो विद्यार्थी वंचित रह गए थे ज्वाइनिंग से उनको भी ज्वाइनिंग मिल सके और उनका भी भविष्य है जो उज्जवल हो सके। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार का ये लेटर लिखा है। यहाँ पर देखिए, कुछ यहाँ पर जो संविदा कर्मी है उनके यहाँ पर साइन भी हो रखे हैं। तो फ्रेंड्स, इस प्रकार का ये लेटर लिखा है। इससे आगे की कोई और अपडेट आएगी तो मैं आपको वीडियो के माध्यम से अपडेट कर दूंगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना ताकि न्यू अपडेट आपको इस चैनल पर लगातार मिलती रहे। धन्यवाद।